अस्सलाम वालेकुम very warm welcome to my channel cooking and baking with Irsa. उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और मेरी रेसिपी का वेट कर रहे होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं जी homemade mango ice cream. Mango का सीज़न है तो मैंगो से फ़ायदा ना उठाया जाए। मैंगो की बहुत मज़ेदार सी और बहुत डिलीशियस रेसिपीज़ इंशाल्लाह अपकमिंग हैं। इंशाल्लाह मैं बहुत ज़्यादा रेसिपीज़ आपको मैंगो से बनाना सिखाऊंगी, mango kulfi, mango smoothie and all that. तो इसके इंग्रेडिएंट्स जल्दी से चेक कर लेते हैं। दो अदद मैंने बड़े साइज़ के आम ले लिए हैं, कंडेंस मिल्क लिया मैंने, होममेड है ये, मेरा अपना बनाया हुआ है, मेरे चैनल पर इसका इसकी रेसिपी मौजूद है। एक मैंने टेट्रा पैक क्रीम का पैक लिया है, ठीक है, कोई सी भी टेट्रा पैक मतलब किसी की भी ब्रांड की यूज़ कर सकते हैं। चिल ठंडी होनी चाहिए ये, ठीक है। प्लस मैंने three tablespoon of powder milk लिया। पाउडर मिल्क ऑप्शनल है, अगर आप ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, इससे बड़ा क्रीमी टेक्सचर आता है, तो अगर स्किप करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं। तो मैंने इसको ब्लेंडर जग में बनाया है और ये देखिए अच्छे से आपने ब्लेंड करना है अंटिल के जो हमारी क्रीम है ना वो थोड़ी सी फ्लफ़ी हो जाए, ठीक है। चिल ठंडी लेनी है, again I am saying chill ठंडी लेनी है आपने, बस उसमें बर्फ़ नहीं जमनी चाहिए, लेकिन चिल ठंडी आप ओवरनाइट रख दें इसको फ्रिज में तो अच्छे से ये ठंडी हो जाएगी। जब इसको मैंने अच्छे से कर लिया, तकरीबन क्रीम को मैंने एक मिनट के लिए अच्छे से इसको ब्लेंडर जग में इसको ब्लेंड किया है। उसके बाद मैंने three tablespoon powder milk add करके उसको अच्छे से मिक्स कर लिया है ताकि जो उसके पाउडर के जो ज़र्रे होते हैं वो मिक्स हो जाएं, ठीक है। उसके बाद मैंने आमंड कंडेंस मिल्क मैंने इसमें फोर टेबल स्पून ऐड किया है, ठीक है। आप अपने अपने टेस्ट के मुताबिक एक चम्मच ऊपर नीचे कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको मैंने सब चीज़ों को डाल के अच्छे से ब्लेंड किया है अप्रॉक्सीमेटली वन एंड हाफ मिनट, ठीक है। जग के ऊपर से मैंने ढक्कन ये देखें जी हटा लिया हुआ है क्योंकि अब इसकी छींटें बिल्कुल नहीं उड़ रही थी, ठीक है। तो इसको हमने अच्छे से ब्लेंड करना है अंटिल के इसके ऊपर का जो येलो कलर है ना, मैंगो का जो कलर है वो ख़ुद जो है वो प्रेजेंट होने लग जाए और वाइट वाइट ख़त्म हो जाए। तो ये देखिए अच्छे से हमारा ये जो है स्मूदी बन गया, अच्छे से ब्लेंड हो चुका है, बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर इसका आ चुका है। तो यहाँ पे मेरे पास ये है जी एक अदद आप टिफ़िन कह लें, आप इसको बाउल कह लें, ठीक है। तो मेरे पास ये आइसक्रीम का ही है, ठीक है। तो इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया और इसको मैंने सुखा लिया अंदर से, it should be dry. और अब हम इसके अंदर अपने ये सारा मिक्सचर ऐड करेंगे जो हमने आइसक्रीम का रेडी किया। और ये देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर है इसका, कितने आराम से ये इसके अंदर जा रहा है, कितना स्मूथली ये लास्ट तक पहुंच गया। तो इस अब हम इसको जब सारा डाल लेना है, अच्छे से आपने बर्तन साफ़ करना है, इसको वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। अच्छे से जब मैंने इसके अंदर डाल लिया था तो मैंने इसको दो दफ़ा किया जी टैप टैप ज़मीन पर रख के, और ये देखिए टैप करने से ये बिल्कुल ऊपर से स्मूथ हो गया। अब now you will have, आपके पास एक होना चाहिए फॉइल पेपर, ठीक है। फॉइल पेपर नहीं है तो आप जो पॉलीथीन बैग होता है वो लेके उसको मतलब कट कर लें ऊपर के जग जग कह रही हूँ, टिफ़िन के साइज़ का, और वो उसके ऊपर लगा दें। इससे क्या होता है कि अंदर क्रिस्टल्स नहीं बनते हैं आइसक्रीम के अंदर, ठीक है। अब हम इसके ऊपर ढक्कन दे देंगे, अच्छे से इसको कर देंगे जी close and we are going to put it in our freezer for approximately twenty four hours, ठीक है। मैंने इसको चौबीस घंटे के लिए फ्रिज में फ्रीज़र में रखा था। आफ्टर ट्वेंटी फोर आवर्स, चौबीस घंटे के बाद जब हमारी आइसक्रीम हो गई जी रेडी, मैंने बाहर निकाल लिया है और अब हम इसको दिखाते हैं कि ये अच्छे से हो गई है जी सेट। ये देखिए नो क्रिस्टल्स, बहुत अच्छे से बहुत मज़े की आइसक्रीम बनी है। अब मैंने इस टिफ़िन को तकरीबन कुछ सेकंड्स के लिए पानी में रखा था ताकि ये अच्छे जल्दी से निकल आए, ठीक है। तो ये अब मैंने एक अदद रख लिया जी प्लेट, और ये देखिए आप देख रहे हैं टिफ़िन गीला है, ठीक है। तो मैंने पानी में रखा था इसलिए गीला है। और अब हम इसको थोड़ा सा साइडों से हिला जुलाएंगे और ये देखिए हमारी आइसक्रीम जो है वो निकल आए। क्योंकि क्योंकि इतनी सख्त गर्मी है, इतनी सख्त गर्मी है और इस वजह से ये मेरी, मेरी जो आइसक्रीम है नीचे से ये मेल्ट होने लगी। जल्दी जल्दी से इसके पीसेस करते हैं और इसको प्रेजेंट करके दिखाती हूँ मैं आपको आइसक्रीम ग्लासेस में। और इतनी मज़े की थी, इतनी अच्छी बनी थी, बिलीव मी बहुत मज़े की, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए गर्मी की वजह से कितनी जल्दी जल्दी ये मेल्ट हो रही है। तो मैंने इसकी जल्दी जल्दी से पीसेस बना लिए थे और इसको जी ट्रांसफ़र कर दिया था एक अदद, दो अदद ग्लासेस में, ठीक है, क्योंकि दो दो लोगों को मैंने सर्व करनी थी। और ये देखिए हमारी आइसक्रीम हो गई जी बिल्कुल रेडी। आप भी ज़रूर बनाएं, बच्चों को बना के दें, बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। मैंगो बच्चों के वैसे भी बहुत स्पेशल होते हैं। तो रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, और वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह मैं मैंगो की और भी बहुत सी रेसिपीज़ आपके लिए लेकर आती रहूँगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी में आपसे मिलूंगी। जब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।